आप देख रहे हैं दूस्तान सीविली और मैं हूँ आपके साथ चोप सिंग सर्चारा और बात करते हैं इस बक्त की पड़ी खोड़ी ताजनगरी आगरा में शावन के दूसरे सोंबार पर आगरा में महला कावड लेकर ताज महल पर गेट पर पहुँच गई है महला का कहना है कि उसे ताज महल में गंगा जल चड़ाना है ताज महल में भगवान शिव का मंदिर बना हुआ है ताज महल की सुरच्चा में लगे जवानों ने महला को बेरियर पर ही रोप दिया है महला भी ताज महल पर जल चड़ाने को लेकर अड़ी हुई है पता जाता है शाबन में काबड या गंगा जल लाकर शिम मंदरों पर जल विसेख कर रहे है ऐसे में आगरा की एक महला मीना राठोर भी सोरों कास गंज से काबड लेकर आई हुई है शोंबार की शुवा करीब छे बजे महला काबड लेकर ताज महल के पश्मी गेट पर जाने लगी गेट से कुछ दूरी पर ही पुलिस का बेरियर लगा हुआ है पुलिस ने मीना राठोर को रोक लिया उनसे पूचा के यहां कहां जा रही हो मीना राठोर ने बताया है कि वो ताज महल में गंगा जल चड़ाने आई है ताज महल प्राचिन शिम मंदर यानि के जो महल है बगबान बोलेनात ने उसे बुलाया है और यह हमारी आस्ता का सवाल है पुलिस कर्यों ने महला को काफी देर तक समझाया लेकिन महला अपनी जित पराड़ी हुई है उसका कहना है कि वो ताज महल में ही काबड चड़ाएगी करीब दो गंटे से अधिक समय हो गया और महला काबड को लेकर बेरियर पर ही खड़ी द्र है ताज महल में शिम मंदर होने का हिंदू बादी दावा करते रहे है लंबे समय से वो ताज महल को शिम मंदर मानते वो एक घाट से ताज महल की आरती करते है ताज महल और तेजो महले को लेकर कोर्ट में याज का भी दायर हो चुकिए है पिछले दुनों भी आगरा में एक वाद दायर हुआ है कावड लेकर ताज महल के पास पहुंची महला के समर्तन में हिंदू बादी भी पहुंच गए अखिल भारत हिंदू मासवा के संजय प्रबक्ता जाट ने कहा है कि कावड लाने वाली महला हिंदू मासवा की पदादकारी है और वो ताज महल पर ही पूजा अर्चना करेगी तो जानिये क्या कुछ बोली है महला किस प्रकार वो ताज महल पर कावड लेकर पहुंची है मेरे भोले बाबा ने बुलाया तो मैं परसो गई हूँ और आज आई हूँ जब मेरे भोले बाबा ने मुझे सपने में बुलाया तो मैं कामल लेके आई हूँ हमारे सथ्क चाइबट लेके मेरे बुछ भूले मेरे बुलाया है उनने मेरे को जगाया तो मैं आयू पुजा करने के लिए बेरियर के अंदर और शी के साथ जुड़े रहें आप हमारे साथ और एक तरह हिंदुस्तान शी भी निदूट